बच्चों, गर्मी के मौसम में कपड़ों में सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है हमें जीन्स को लेकर। जीन्स का आजकल ऐसा ट्रेंड है कि सभी लोग जीन्स पहनते हैं क्योंकि कन्वीनियंट है, लेकिन जीन्स काफ़ी महंगा आता है, उसे हम नॉर्मल कपड़े की तरह रोज़ रोज़ नहीं धो सकते। ज़्यादा दिन अगर उसे नहीं धोते तब भी बहुत ज़्यादा स्मेल आती है। तो क्या कुछ ऐसा किया जाए जिसकी वजह से उसमें स्मेल ना आए, रोज़ धोएं नहीं और उसका ऐसा रख रखाव करें जिसकी वजह से जीन्स बिल्कुल नया सा बना रहे। आज बताती हूँ कुछ ऐसी ट्रिक्स जीन्स के रख रखाव को लेकर, जीन्स का मेंटेनेंस को लेकर। अगर आपने छोटी-छोटी ट्रिक्स को समझा तो जीन्स को बहुत अच्छे से आप कैरी कर सकते हो। और बच्चा लोग कैसे हो, चलो चलते हैं कुछ नया सा करने। तो सबसे पहले हमें ये देखना होगा जो जीन्स हम चुन रहे हैं अपने लिए वो ऐसा हो जो कम से कम कलर बहुत ज़्यादा ब्लीच ना हो, उसका जो कपड़ा हो थोड़ा सॉफ्ट साइड हो, ना कि बहुत ज़्यादा हार्ड साइड हो। तो जब भी आप कभी अपने लिए जीन्स खरीदें तो ये ज़रूर देखें कि जीन्स की क्वालिटी बहुत अच्छी हो, उसका रख रखाव हम जब अच्छा सा करेंगे तो वो सालों चलेगा। हल्का माइल्ड जो होता है ब्लीड करता है वो चलता है, लेकिन बहुत ज़्यादा कलर निकल जाए वैसा जीन्स हमें नहीं खरीदना चाहिए। अब सबसे पहली ट्रिक ये है, जीन्स को नॉर्मल कपड़े की तरह रोज़ रोज़ नहीं धोना चाहिए। कम से कम 5-7 बार उसे यूज़ कीजिए, उसके बाद ही उसे आप धोइए। अब यदि हम रोज़ रोज़ उसे नहीं धोएंगे और रोज़ रोज़ वही जीन्स को बार बार उसी जीन्स को यूज़ करेंगे तो जीन्स में बहुत ज़्यादा बदबू आएगी। ऐसा ना हो तो उसके लिए आपको कुछ ख्याल रखना होगा, जैसे कि कुछ ट्रिक्स हैं। जब भी आप जीन्स को अपने शरीर से निकालते हैं, अपने पैरों से जब भी आप जीन्स को निकालते हैं, उसे उल्टा करके पंखे के नीचे रख दीजिए, जिससे उसमें जो एक्स्ट्रा पसीना है, जिसमें जिसकी वजह से स्मेल आ रही है, वो पूरा सूख जाए। अगर पसीने की बदबू आएगी तो वो जीन्स आप दोबारा नहीं पहन पाएंगे। जीन्स के लिए आपको एक और ट्रिक करनी है जिसकी वजह से जीन्स बिना धोए ही बहुत ही अच्छा लगेगा, उसमें बिल्कुल स्मेल नहीं आएगी। आप क्या करें, एक स्प्रे बॉटल ले लें, 50% आप डाल दें विनेगर, 50% आप डाल दें पानी, दोनों को डालकर इस जीन्स के ऊपर स्प्रे कर दें। रोज रोज नहीं, लेकिन 2-4 बार आप पहन चुके हैं, आपको लग रहा है कि उसमें स्मेल आ रही है, आप धोना नहीं चाह रहे हो, तो ऐसे में उस पर स्प्रे कर लीजिए। और उसके बाद अगर आप हल्का सा प्रेस भी कर लेंगे तो जीन्स को बिल्कुल अच्छे से आप फिर से 2-4 बार पहन सकेंगे। और हाँ बच्चों, अगर आप चैनल पर नए आए हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करना टोटल फ्री है। तो जीन्स को जब भी आपको धोना है हमेशा उसे ठंडे पानी में ही धोइए। जीन्स का कलर खराब ना हो तो उसे धोते टाइम आप उल्टा करके भी धो सकते हैं।
अब बारी आती है कि जीन्स को कभी-कभी हम जब वॉश कर लेते हैं 2-3 बार तो उसका कपड़ा बहुत ज़्यादा हार्ड सा लगने लगता है, पहले जैसा नहीं लगता जैसे पहले सॉफ्ट था। तो उसके लिए आपको या तो मार्केट वाला कोई सॉफ्टनर यूज़ करना पड़ेगा धोने के बाद। अगर आप बाहर का कोई यूज़ नहीं करना चाह रहे तो आप क्या कीजिए, जब जीन्स को धो लेते हैं उसके बाद साफ पानी में थोड़ा सा विनेगर, वाइट विनेगर जिसे सिरका बोलते हैं, जो हम खाने में यूज़ करते हैं, उसको आप डाल दीजिए। उसके बाद आप जीन्स को 15-20 मिनट उसी सिरके और सादे पानी में डाल कर रख दीजिए। ये ट्रिक्स आपको कैसी लगी बच्चों, मुझे ज़रूर बताइए। पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए। जीन्स को धोने के बाद आपको निचोड़ना नहीं चाहिए, उसको एक ऐसे सरफेस पर या ऐसे साफ जगह पर रख दीजिए जिससे उसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। उसके बाद आप इसे हैंग कर दीजिए हैंगर में या नॉर्मल ऐसी जगह पर जहां उसका शेप खराब ना हो। अगर आपको लगता है कि जीन्स का शेप खराब हो जाता है धोने के बाद तो उसे आप हैंगर में डालकर ही हैंग करें, लेकिन तब जब उसका पानी पूरा निकल जाए। ऐसा करने से जीन्स जो है, जीन्स के जो कपड़ा है वो हार्ड नहीं होगा, वो सॉफ्ट हो जाएगा। अब बारी आती है जीन्स को हमने सुखा लिया तो जीन्स को जब हमें प्रेस करने की ज़रूरत पड़ती है तो सबसे पहले तो जीन्स की क्वालिटी देखिए कि प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है तो आप प्रेस मत कीजिए, उसे ऐसे ही अच्छे से लपेट कर रख दीजिए। पर आपको लगता है कि नहीं, जीन्स में काफ़ी सारे रिंकल्स हैं, मुझे प्रेस करना ज़रूरी है, तो जीन्स के रोएं ख़राब ना हो तो उसके लिए आपको केयर ये करनी होगी, जब भी आप जीन्स को प्रेस कर रहे हैं तो एक अखबार पेपर या पतला कॉटन का कपड़ा रख के ही उसे प्रेस करें, जिससे क्या होगा, जीन्स बहुत अच्छे से प्रेस भी हो जाएगा, उसके रिंकल्स भी चले जाएंगे, लेकिन जीन्स के जो रोएं होते हैं जिससे जीन्स सॉफ्ट रहता है वो आपके बरकरार रहेंगे और जीन्स सॉफ्ट का सॉफ्ट बना रहेगा, रिंकल फ्री रहेगा और प्रेस भी हो जाएगी। इन छोटी-छोटी चीज़ों का अगर आप ध्यान देते हैं तो जीन्स सालों का सालों चलता है और आपका वो नया सा बना रहता है। आपका जो फेवरेट जीन्स है, जो पसंदीदा जीन्स है, जिसे आपने काफ़ी महंगा खरीदा है, उसकी बहुत अच्छे से केयर हो जाती है, तो बहुत ही अच्छा लगता है।